मानन ये सद्दस्योगों, सरकार का ये निरंतर प्रयासे की देश के जुबाओं को आपनी प्रतिभा दिखाने का उचित अफसर मिले। सरकारी भरति हो या फिर परिखाएं सुनिये सुनिये परिखाएं किसी भी कारों से इन में रुकाबोट आए ये उचित नहीं है इन में सुचिता और पारिदर्शता बहुत जोरूरी है हाली में कुछ परिखाएं में हुई पेपर लीक की गट्नाओं की निस्पोक जांच और दोसियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलाल दिलवाने के लिए मेरी सरकार पत्तिवास अमारे पहली भी इससे पहली भी हमने देखा है कि कोई राजों भी पेपर लिग की घटनाएं होती रही है इस पर दलिय राजनीती से उपर उठकर दलिय राजनीती से उपर उठकर देश ब्यापी ठोस उपाई करने की ज़रूरों थे संसोद ने भी परिखा में होने बाली गोड़बोडियों के विरूत एक सक्त कानून बनाया है मेरी सरकार परिखारों से जुड़ी संस्ताओं उनके कामकाज के तरीके परिखा परिख्रिया सोभी में बड़ी सुधार करने की दिशा में काम कर रही है मानन या सदस्यगन मेरी सरकार ने जुबाओं की राष्टर निर्मन में भागी दरी और बढ़ाने के लिए मेरा जुबा भारत माय भारत अभिजान की सुरुवात भी की है इसमें आप तो देड करोर से अधिक जुबाओं का पुंजी करोन हो चुका है इस पहल से जुबाओं में नेत्रुत्तो कसल और सेवा भावना का विजारोपण होगा आज हमारी जुबाओं को खेलों में भी आगे बनने के नई अबस्वर मिल रहे हैं मेरी सरकर के प्रभावी प्रयासों का परिडाम है कि भारत के युबाओं किलाड़ी वोईशिक मंचों पो रेकोर्ड संख्या में मेडल्स जीत दाहे हैं कुछी दिनों बाद पेडिस ओलिम्पिक्स में भी शुरू हने बाले जा रहे हैं ओलिम्पिक्स में देश का प्रतिनी धित्तों कान्य बाले हार खिलाड़ी पर हमें गर्भ है मैं उन्हें अपनी सुब कामनाई देती हैं इन उपलब्धियों को और आगे ले जाने के लिए भारतियों ओलिम्पिक्स संग 2036 ओलिम्पिक्स खेलोग की मेजवानी की टेयारी भी कर रही है माने नियों सदस्यगों जुलाई की पहली तारीक से देश में भारतियों न्याय संग ये ताभी लागू हो जाएगी अंग्रे जी राज में गुलामों को दोंड देने की मान सिकता थी दुरभाग्यों से आजादी के उनेक दोसों को तो गुलामी के दोर की ये ही दोंड बेवस्ता चलती रही इसे बदलने की चर्चा उनेक दोसों को से की जा रही थी लेकिन ये सहस भी मेरी सोरका नहीं करने के दिखाये हैं आप दॉंड़ के जगा न्याय को प्राथमिकता होगी जो हमारी संभिधान की भी भावना है इन नहीं कनुनों से न्याय प्रोक्रिया में तेजी आएगी आज जो बिदेश अलग-अलग छेत्रों में गुलामी की मानसिक्ता से मुक्त पा रहे हैं तो अब ये उस दिशा में बहुत बड़ा कदम है और ये हमारे स्वतंत्रोता सिनानों की सच्चिस रधानजली भी है मेरा सरकार ने CAA कानून के तहट सररार्थियों को नागरिता देना शुरू कर दिया है इससे बोठवारे सपंदित पिडित अने परिबारों के लिए स्वनमान का जिवन जिना तई हुआ है जीन परिबारों को CAA के तहट नागरिकिता मिली है में उनके बेहतर भविश्चो की कामना करती हूँ मानेनिय सद्दस्यगोन मेरी सरकार भविश्चो निर्मान के प्रयासों के साथ ही भारत के संस्कूति के बोईभोग और विरासोत को फीर से स्तापित कर रही है खाल में नालंदा इंवर्सिटी के भोव्यो केम्पोस के रूप में इसमे एक नाया उद्धाय जुड़ा है नालंदा सिर्फ एक इंवर्सिटी मत्रों नहीं थी वाल्कि ये बैसिक ग्यान केंद्रों के रूप में भारत के गोरव शली अतित का प्रोमान थी मुझे विश्वा से की नई नालंदा इंवर्सिटी भारत को ग्लोबाल नोलेज होग बनाने में स्वहयोक सिध्ध होगी मेरी सरकर का ये प्रया से की भावी पिडियों को हजारों बोर्षों की हमारी विराशोत प्रयाणा देती है इसलिए पूरे देश में तीथोस्तोलों को आस्ता और अध्धाद्मों की केंद्रों को साजाया सोबारा जा रहा है माननिय सद्ध्योगन मेरी सरकर विकास के साथी विराशोत पर भी उतना ही गर्व करते हुए काम कर रही है विराशोत पर कर्व का ये संकल्प आज अनुसुचित जाती जनजाती वन्चित वर्व और सर्वस हमार्व के गोर्व का प्रतिक बन रहा है मेरी सरकर ने भगवान विर्शामुंडा के जन्म दिवस को जनजाती व गोर्व दिवस के रूप में मनाने की शुरुआती है आप अगले बस भगवान वर्शामुंडा की एक सो पचासमी जन्ती के पूरे देश में धूम दाम से मनाया जाएगा देश रानी दूर्गाबती की 500 जन्ती को भी व्यापक स्तर पर मना रहा है पिछले महिने ही देश ने रानी ओहिल्याबाई हलकोई की 300 जन्ती का साल भर चलने वाला महस्चब भी शुरू किया है इससे पहले सरकार गुरु नानक देव जी का 550 और गुरु गविंद सिंग जी का 535 प्रकासपरववी दूम दाम से मना चुके है एक भरत चेस्ट भरत के भाव से कासी तामिल संगमोम सोरस्टो तामिल संगमोम जैसी उस्चबों की कोई पट्ती भी मेरी ही सरकार ने शुरूती है इन आयोजोनों से हमारी नहीं पीडियों को राष्टो निर्माण की प्रणा मिलती है और राष्टो पर गोर्व का भाब और और मोजबूत होता है मानिने सदस्योगन हमारी सफलताई हमारी साजी धरफर है इसलिए उन्हें अपनाने में संकोच नहीं साभिमान होना चाहिए आज अनेक सेक्टोस में भारत बहुत अच्छा प्रणा सुन कर रहा है ये उपलब्धियां हमें हमारी प्रगोती और सफलताउं पर गर्व करने की अपार अबसर देती है जो भारत दिजिटाल पेमेंट्स के मामले में दुनिया में अच्छा प्रणा सुन करता है तो हमें गर्व हना चाहिए जो भारत के बज्यानिक चंद्रजान को चंद्रमा के दोखिनी धूर पर सफलता से उताते है तो हमें गर्व हना चाहिए जो भारोत दुनिया की सोब से तेज बड़ती एकनोमी बनता है तो हमें गौर भना चाहिए जो भारोत इतना बड़ा चुनाओ भीजान बीनत बड़ी हिंसा और और अज़क्ता से पूरा कराए तो भी हमें गौर भना चाहिए आज पूरा विश्ण हमें मादार डेमोकरासी के रूप में सन मान देता है भारोत के लोगों ने हमें इस लखतांत्रों के प्रति अपना पूरण विश्वास परकट किया है चुनाओं से जुड़े सोंस्ताओं पर पूरा भरोस आज जदाया है सोस्त लगतंत्रों को बनाया रखने के लिए हमें इस विश्वास को सोहेज कर रखना है इसकी रख्या भी करना है हमें याद रखना होगा लगतंत्री सोंस्ताओं और चुनावी प्रक्रिया पर लोगों के विश्वास को चोट पहुंचाना उसी डाल को कटना जैसे जिस पोर हम सब बेठे हैं हमाई लगतंत्रों की विश्वास नियता को खेश पहुंचाने की हार कोशिस की सामुहिक अलोचना होना चाहिए हम सभी को ओद और याधे जो बलट पेपर चीन लिया जाता था लूट लिया जाता था मोतदान प्रक्रिया को सुरुख्षित बनाने के लिए इभीयम को अपनाने का फेशला किया गया था पिछले केई दोसकों में इभीयम में सुप्रीम कोट से लेकर जनता की अधालत तो खार को सोटी को पार किया है माननिय सदस्योगा मैं आप सभी सदस्यों से अपनी कुछ और चिंताएं भी साजा करना चाहती हूँ मैं चाहूंगी कि आप सो भी इन विशोयों पर चिंताएं मनन करके इन विशोयों पर थोस और सुकरात्म परिणाम देश को देश आज की संचार क्रांती के यूग है मैं बिगोटन करी तक्ते लक्तंत्रों को कौमजोर करने और समाज में धरार डालने की साजी सरच रहे हैं ये तक्ते देश के भीतर भी है और देश के बाहर भी संचालित हो रहे हैं इसके द्वारा आफ़ा फेलाने का जोनता को भ्रोम में डालने का मिस इन्फर्मेशन का सहारा लिया जा रहा है इस स्थिति को ऐसे ही बेर ओक्टोक नहीं चलने दिया जा सकता है आज के समय में टेकनोलोजी हार दिन और उन्नोत हो रही है इसे में मानवता के बिरूत इनका गलत उपयोग बहुत घातक है भारत ने विश्व मंच पर भी इन चिन्ताओं को प्रकट किया है और एक गलोबाल फ्रेमवर्क की वकालत की है हम सभी का दाइत तो है कि इन प्रभूर्ती को रोकती इस चुनती से निपटने के लिए नहीं राश्ते खोजे मानन ये सदस्योगन 21 सदी के इस तिसरे दसक में आज गलोबाल उडर एक नया सकल ले रहा है मेरी सरकर के प्रयासों से आज भारत विश्वबंधू के रूप में दुनिया को नाया भरसा दे रही है मानव केंद्रित आप्रोच रखने की वज़े से भारत आज किसी भी संकट के समय फार्ट, रेस्पंडर और गलोबाल साउथ की बुलोंद आवाज बना है कोरोना का महा संकट हो, भुकंप जेसी कोई त्रासोदी हो या फिर युद्धो की स्तितियां भारत भावनात मानवता को बचाने में आगे रहा है भारत को देखने का विश्व का नजरिया के से बदला है ये इताली में हुई G7 समिट में भी हाम सोभी ने अनुभूब किया है भारत ने अपनी G20 उद्धकता के दोरान भी विश्व को בש को औनेक मुद्दों पर एक जूट किया है भारत के उद्धकता के दोरान ही अफ्रिकान उन्योन को G20 का 272 सो बनाया गया है इससे अफ्रीका महादिप के साथ साथ पूरे गलोबाल साउत का भरोसा मोजबूत हुआ है नेवरूरूर्ट फास्ट पोलिशी में चलते हुए भारत ने पोड़ोसी देशों के साथ अपने रिष्टों को मोजबूत किया है साथ पोड़ोसी देशों के नेताओं का नो जून को किंद्यो मौन्ति परिष्ट के सफ़त ग्रहन समारों में भाग लेना मेडिशोर करकी इस प्रातमिकता दोस्ताते है भारत सबका साथ सबका विकास की भवना के साथ इंडो पेसिफिक छेत्रों के देश के साथ भी सोहजोग बढ़ा रही है पूर्भी एसिया हो या फिर मीडिल इस्ट और इउरोप मेडिशोर का कोनेक्टिविटी पर बहुल बॉल दे रही है भारत के बीजोन नहीं इंडिया मीडिलिस्ट इउरोप एकनोमिक कोरीडर को आकार देना शुरू किया है ये कोरीडर 21 सोधी के सोब से बड़ी गेम चेंजर में से में एक सिध्ध होगा माननिय सदस्यगन आने वाला कुछ महिने में भारत गणतंत्र के रूप में 25 वर्ष पुरी करने जा रहे है भारत का संबिधान विती दोसकों में हार चुनती हार कोशोटी पर खरा उत्रा है जो संबिधान बन रहा था तो भी दुनिया में एशे तक्ते थे जो भारत के ओसफल होने की कामना कर रही थी देश में संबिधान लागू होने के बाद भी संबिधान पर अनेक बार हमले हुए है आज 27 जून है 25 जून 1905 को लागू हुआ अपातकाल संबिधान पर सिधे हमले का सोब से बड़ा और काला और ठाथ था तो पूरे देश में हाहाकार मस गया था लेकिन ऐसी ओ संबिधानिक तक्तों पर देश ने विजोई प्राप्त करके दिखाया क्यूंकि भारत के मूल में गणों तंत्रों की परमपराय रही है मेरी सरकार भी भारत के संबिधान को सिर्फ राजकाज का माध्धोम भर नहीं बानती बॉलकि हमारा संबिधान जोन चेपःना का हिस्सा हो इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं इसी धेव के साथ मेरी सरकान ने 26 नुवेंबर को स्वंविधान दिवस के रूप में मनना शुरू किया है आप भारत के उस भूभाग हमारे जम्मुकस्मिर में भी स्वंविधान पूरी तरह लागू हो गया है जहां आर्टिकल 370 की बज़े से स्थीतियां कुछ और थी मानने सद्दस्योगन राष्टर की उपलवधियों के निर्धारों इस बात से होता है कि हम अपने डाइतों का निर्बहन कितनी निष्टा से कर रहे हैं अथारे लोक्षवक में कई नई सद्दस्यों पहली बार संग्षद्यों पुराणी का हिस्षा बने हैं पुराने सद्दस्यों भी नई उससा के साथ आये हैं आप सुभी जानते हैं कि आज का समोय हर प्रकार से भारत के लिए बहुत अनुकूल है आने बाले बोर्षों में भारत की सरकर और संग्षद का क्या निन्नोय लेती हैं बनाती है इस पर पुरा विश्च की नजार है इस अनुकूल समोय का अधिक से अधिक लाप देश को मिले एदाइत्तो सरकर के साथ संग्षत के हार सोद्धश्च का भी होना चाहिए पिछले दोस बर्षों में जो रिफन्स हुई है जो नाया आत्मो विश्वास देश में आया है इससे हम विक्सित भारत बनाने के लिए नहीं ग्यति प्राप्थ कर चुके है हामसोभी को ए हमिशा ध्यान रखना है कि विक्सित भारत का निर्मान देश के हार नागरी की आकांख्या है संकल्ख भी है इस संकल्ख की सिद्ध में अबरोद पैदा ना हो ए हामसोभी का दाइत्त है भी कर्टब्य भी है नीतियों का बिरोध और संगशदियों कामकाज का बिरोध दो भिन्यव आते हैं ज arguments सुचारू रूप से जलती हैं जो इहां सोस्त चोर्चा परिचोर्चा होती हैं जोब दुर्गवी निर्नोई होते हैं तो लोगों का विश्वा सिर्फ सरकरी नहीं पूरी बेवस्ता पर बनता है। इसलिए मुझे भरसा है कि संस्वत के पल-पल का स्वदुबोजग होगा जनहीत को प्राक्मिक्ता मिलेगा। हमारे बेदों में हमारे रुशियों ने हमें कुछ नीति बानी दिये हैं जैसे कि संस्वत की मूल भावना है। इसलिए जो भारत पिसरी नमबर की एकनोमी बनेगा तो डेश की इस सफलता में आपकी भी सोहभागिता होगी। हम जो दो हजार सोताइस में आजादी की सोताब्दी का उस्वत बिक्सित भारत के रुप में मनाएंगे तो इस पिड़ी को भी स्रेयों मिलेगा। आज हमारे जुबा में जो सामुर्थ है, आज हमारे स्वंकुल्मे में जो निश्था है, हमारे जो असंभव सी लगनीवली उपलवधियां है, इस बात का प्रमाण है कि आने वाला दोर भारत का दोर है। ये सदी भारत की सदी है और इसका प्रभाप आने वली एक हज़ार बोर्शतों तोक रहे गाए। आईए हम सो मिलकर पुर्णों कर्टपनिस्टा के साथ राष्टियों संकुल्पों की सिध्धी में जूट जाएं, विक्षित भारत बनाएं, आप सभी को मेरा बहुत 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 सुपकमनाएं, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत